हेलो बच्चों, देखिए ना fourth unit sorting material into groups is going on and in this series the last topic of this unit is transparency. Okay, तो जितने भी सॉलिड थिंग्स हैं या सॉलिड के अलावा लिक्विड भी आ जाते हैं, ठीक है ना, तो इनको आर पार देख सकने की स्थिति के आधार पर तीन कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। एक वो चीज़ें जिनके एक साइड हम खड़े होकर के और उनके दूसरे साइड हम पूरी तरह से देख सकते हैं, जैसे कांच, जिसको हम ग्लास भी कहते हैं, ठीक है ना, वो पूरी तरह से हम उसके आर पार देख सकते हैं, तो वो क्या हो गया, ट्रांसपेरेंट हो गया। ऐसे ही जब बकेट में पानी भरा होता है और अगर कोई चीज़ गिर गई पानी में तो हमें बकेट की बॉटम में वो चीज़ बिल्कुल क्लियर दिखाई देती है, तो पानी भी क्या हो गया, वो ट्रांसपेरेंट हो गया, ठीक है ना। ऐसे कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिनको, जिनसे आर पार दिखता तो है, कितना दिखता है, थोड़ा बहुत दिखता है, ऐसा लगता है हाँ उधर कुछ है, लेकिन वेरी क्लियर दिखाई नहीं देता है, ठीक है ना। ऐसी चीज़ों को हम कहते हैं ट्रांसल्यूसेंट। जिनसे बिल्कुल आर पार क्लियर दिखाई देता है उनको कहते हैं ट्रांसपेरेंट। जैसे आप अपने नोटबुक में एक कवर चढ़ाते हो पॉलीथीन का, ठीक है ना, अगर पॉलीथीन आपकी जो है कलरलेस है तो निश्चित रूप से वो ट्रांसपेरेंट होगी। ऐसे ही जब बाज़ार से सामान लाते हैं तो शॉपकीपर जिस पॉलीथीन में सामान देते हैं, अगर वो पॉलीथीन कैसी है, वाइट टाइप की है, जिसको हम ट्रांसपेरेंट कहेंगे, उससे भी आर पार दिखाई दे जाता है, उसको कहते हैं ट्रांसपेरेंट, ठीक है। और तीसरी तरह की वो चीज़ें होती हैं जिनसे आर पार कुछ भी नहीं दिखाई देता। जैसे मान लीजिए आप अपने, अ, चेहरे के आगे एक, अम, बुक लगा लीजिए, अब आपको बुक के दूसरी तरफ कुछ नहीं दिखाई देगा, तो बुक क्या हो गई, ओपक हो गई, ठीक है ना। तो किसी ऑब्जेक्ट के ऑब्जेक्ट से हो करके अगर आर पार दिखाई देने के आधार पर हम ऑब्जेक्ट्स को कैटेगराइज करें तो हम कुल तीन कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। पहला है ट्रांसपेरेंट, दूसरा है ट्रांसल्यूसेंट और तीसरा है ओपक। ट्रांसपेरेंट वस्तुओं के जो कैरेक्टर्स होते हैं उसी को हम कह देते हैं ट्रांसपेरेंसी। अब देखिए ये एक शॉप की पिक यहाँ पर दिखाई दे रही है, ठीक है, और इसमें देखिए कुछ प्लास्टिक के कंटेनर हैं और कुछ ग्लास के कंटेनर हैं। लेकिन कंटेनर कैसे हैं, उनके अंदर रखी हुई जो भी चीज़ें हैं वो हमें बाहर से क्लियर दिखाई दे रही हैं। तो ये जो प्रॉपर्टी है इसको कहते हैं ट्रांसपेरेंसी, ठीक है ना, इसको ट्रांसपेरेंसी कहते हैं। दूसरी तरफ there are some material through which we can not are you are not able to see, आप नहीं देख सकते। These material are called opaque. ऐसे मटेरियल को हम क्या कहते हैं, ओपक कहते हैं, ठीक है, जिनसे हमें आर पार नहीं दिखाई देता। जैसे अभी मैंने आपको बोला था कि आप अपने चेहरे के आगे एक बुक लगा लीजिए और फिर देखिए आपको सामने कुछ नहीं दिखाई देगा, तो बुक कैसी हो गई, ओपक हो गई। You can not tell what is kept in a close wooden box, आप नहीं बता सकते कि बंद लकड़ी के बॉक्स के अंदर क्या है, ठीक है ना, या कार्डबोर्ड के आ, पीछे क्या रखा हुआ है, ठीक है, या मेटल कंटेनर या बॉक्स के अंदर क्या है, ठीक है। Do we find that we can group all material and object without any confusion as either opaque or transparent. अब आप घर में बहुत सारी चीज़ें होंगी, उनके नाम लिखिए और उन वस्तुओं को इकट्ठा करके आप उनको एक एक करके चेक कर लीजिए, देख करके चेक करिए कि हमको उसके आर पार दिखाई देता है कि नहीं। अगर आर पार दिखाई देता है तो उसे ट्रांसपेरेंट ग्रुप में रखिए, और अगर बिल्कुल नहीं दिखाई देता है तो आप उसे ओपक ग्रुप में रखिए। और अगर आपको कुछ धुंधला, कुछ ऐसा प्रतीत हो रहा है कि हाँ उधर कुछ है, तो आप उसको ट्रांसल्यूसेंट में रखेंगे, ठीक है ना। अभी एक्टिविटी सिक्स देख लेते हैं। Take a sheet of paper and look through it towards a lighted bulb. कह रहे हैं एक आप जो है कागज की सीट ले लीजिए, एक पेपर ही ले लीजिए, अपनी पुरानी नोटबुक से एक पेपर निकाल लीजिए और इसे बल्ब के आगे ले जा करके देखिए, एलईडी के आगे ले जाकर देखिए। Make a note of your observation, और जो कुछ आपको दिखाई देता है, समझ में आता है, उसे आप लिखिए। Now put through two three drops of oils. अब आपसे कह रहे हैं कि उसी पेपर में आप दो तीन ड्रॉप ऑयल के डाल दीजिए, ठीक है ना। जब ऑयल के डालेंगे तो सीट ऑयली हो जाएगी, फैला दीजिए उसको, ठीक है। Look again towards light and bulb. अब आप जो है उस उसी पेपर को जिसमें ऑयल लगा हुआ है उसको आप जो है जलती हुई एलईडी जो बल्ब होती है उसके आगे आप ले जा करके देखिए, और आप देखेंगे कि आपको पहले उस पेपर से आर पार कुछ नहीं दिखाई दे रहा था, लेकिन जब ऑयली सीट हो गई तो आपको ये महसूस होने लगेगा कि हाँ उधर है, उधर कुछ बल्ब जैसा है जो जल रहा है, लेकिन बहुत क्लियर आपको दिखाई नहीं देगा। तो ऐसी कंडीशन को हम क्या कहते हैं, इसको कहते हैं ट्रांसल्यूसेंट। क्या कहते हैं? ट्रांसल्यूसेंट, ठीक है ना। ट्रांसल्यूसेंट समझ में आ गया होगा। Remember the oily patch on the paper when tested food item for presence of fat. आपको ये ध्यान रखना है कि पेपर में ऑयली पैच जो होते हैं ये किसी आ, वस्तु में ऑयल या फैट की उपस्थिति की को टेस्ट करने के लिए किया जाता है। जैसे मान लीजिए आपसे कहा जाए कि जो पीनट्स होते हैं उसमें फैट है कि नहीं है, तो आप कह देंगे है। कोई आपसे कह दे कि आप कैसे सिद्ध करोगे कि उसमें पीनट्स में जो है <coughs> फैट है, तो आप बोलेंगे मैं अभी आपको सिद्ध करके दिखा देता हूं। आप क्या करेंगे, पीनट्स के सीड निकालेंगे आप, ठीक है, और उसको आप थोड़ा सा किसी भारी चीज से, घर में जो बेलन या पत्थर या कुछ ऐसा होगा, उसे थोड़ा थोड़ा तोड़ दीजिए और उसे एक पेपर में लपेट करके रख दीजिए। थोड़ी देर के बाद आप जो है पेपर को खोलेंगे और आप देखेंगे कि उस पेपर में ऑयली पैचेज आ जाते हैं। किसी पेपर में ऑयली पैच आ जाने का मतलब है कि जो वस्तु उसमें रखी हुई है उसमें उसमें क्या है, उसमें जो उसमें जो ऑयली पैचेज हैं वो ये बताते हैं कि जो चीज़ आपने पेपर में रखी हुई है उसमें फैट है, उसमें ऑयल है, ठीक है ना।
चलिए, ये आप जो है अगला जो आपके कुछ ऐसे यूनिट्स मिलेंगे आपके ही क्लास में जिनमें आपको ये सीखना पड़ेगा, प्रोटीन का टेस्ट, फैट का टेस्ट, कार्बोहाइड्रेट का टेस्ट, ठीक है ना। बल्कि पीछे आपने जो है ये पढ़ भी रखा है, सीख भी रखा है, ठीक है ना। तो इस तरीके से बच्चों आपने इसमें बहुत सारी प्रॉपर्टीज ऑफ, अ, मटेरियल आपने सीख लिया होगा। अब आपको क्या करना है, ये जो एक्सरसाइज है पहले तो ध्यान रखिएगा ये जो कीवर्ड्स है ना आप इनको लिख लीजिएगा, ठीक है ना। हार्ड, हार्ड किसको कहते हैं? Hard material are those material which are in solid state and, uh, they are very less malleable, ठीक है ना, very less malleable, very less ductile, ठीक है ना, उनको हार्ड कहते हैं। इनसॉल्युबल, इनसॉल्युबल का मतलब क्या होता है? Those substances which are not dissolve in water, जो पानी में नहीं घुलते उनको इनसॉल्युबल कहते हैं। लस्टर, लस्टर मीन्स क्या होता है? किसी मेटल की चमक को लस्टर कहते हैं। जैसे सोना होता है ना, गोल्ड, गोल्ड बहुत चमकता है, तो उसको हम क्या कहेंगे? साइन ऑफ गोल्ड ना कह के उसको हम कहेंगे लस्टर ऑफ गोल्ड, ठीक है ना। मटेरियल, मटेरियल तो आप समझते ही हैं, all the things are made up of any material, वो किसी न किसी चीज के बने हुए हैं, ठीक है। मेटल्स, मेटल्स क्या होते हैं? मेटल्स हार्ड होते हैं, मेटल्स डक्टाइल होते हैं, मेटल्स मैलिएबल होते हैं, मेटल्स लस्ट्रस होते हैं, मेटल्स सोनोरस होते हैं। आपको ये लिखना है। ऐसे ही opaque, opaque those object through which we are not able to see, जिसके आर पार हम देख सकने में सक्षम नहीं हैं, ऐसी चीजों को ओपक कहते हैं, ठीक है ना। और रफ, रफ आप समझते हैं, जो भद्दा है उसे रफ कहते हैं। सॉल्युबल, जो चीज घुल जाती है, जैसे अभी मैंने बताया इनसॉल्युबल को, वैसे ही soluble, those substances which are dissolve in water, which can dissolve in water are called soluble. Translucent, those substance या those objects through which we are not able to see clearly, ठीक है ना। अगर हम बिल्कुल नहीं देख पाते तो ओपक कहते, लेकिन हम क्लियरली नहीं देख पाते इसलिए उसको ट्रांसल्यूसेंट कहते हैं। And those substances, those materials through which we are able to see clearly are called transparent, ठीक है ना। आपको बात समझ में आ गई।
अब देखिए आगे क्या दे रखा है। एक्सरसाइज में name five object which can be made from wood. आपको पाँच ऐसी चीजों के नाम लिखने हैं जो वुड के बने हुए हैं। वुड के बने हुए जैसे chair, table, bed, door, window, है ना, स्टूल, बेंच, बेलन, ठीक है। इनके बारे में आपको लिख देना है। Select those object from the following which shine. आपको नीचे लिखे हुई चीजों में छांटना है कि कौन-कौन चमकते हैं। Glass bowl, plastic, toy, steel spoon, cotton shirt. तो ग्लास बाउल और जो स्टील का स्पून है वो आपका क्या है, चमकदार है, ठीक है। Match the object given below with material from which made, ठीक है ना। Remember an object could be made from more than one material and a given material could be used for making many objects. आपको ध्यान रखना है कि कौन सा ऑब्जेक्ट किस मटेरियल का बना है। इसके साथ साथ ये भी ध्यान रखना है कि किस मटेरियल की बहुत सारी चीज़ें बन जाती हैं। तो आपको सबको पता है, आप सब बहुत होशियार हो। जैसे बुक पेपर का बनता है, टम्बलर, टम्बलर किसका बनता है, हम कहेंगे ग्लास का बनता है। तो कुछ कहेंगे नहीं नहीं सर मेरे घर में तो स्टील का भी टम्बलर है, कोई कहेगा मेरे घर में तो प्लास्टिक का भी टम्बलर है। समझ रहे हैं ना, यही बात ऊपर कह रहा है कि कुछ ऐसे मटेरियल हैं, कुछ ऐसी चीजें हैं जो एक से ज्यादा मटेरियल की बनी होती हैं, ठीक है। <clears throat> Chair, chair जो बनती होती है, बनी होती है, ये भी एक से ज्यादा। बहुत सारे घरों में वुड की चेयर मिलेगी आपको, बहुत सारे घरों में प्लास्टिक की भी चेयर मिलेगी आपको, ठीक है ना। तो ध्यान रखिएगा। ऐसे ही टॉय, टॉय मोस्टली आपका प्लास्टिक का बना होता है या फिर पेपर का बना होता है, ठीक है ना। हाँ, टॉय जो है वो कांच का नहीं बना होता क्योंकि वो बहुत जल्दी टूट जाता है। हाँ, आपको मैं बता दूं, पहले टॉय जो है वो वुडन के और आ, मिट्टी के भी, क्ले के भी बने होते थे, ठीक है। आजकल टॉय प्लास्टिक के और पेपर के बनते हैं। शूज, शूज आपके लेदर के बनते हैं, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा।
अच्छा, क्वेश्चन नंबर फोर क्या कह रहा है? State whether the statement given below are true or false. आपको केवल ये लिखना है कि ये जो सेंटेंस है वो सत्य है या असत्य है, ट्रू है या फॉल्स है। Stone is transparent while glass is opaque, ये तो बिल्कुल उल्टा लिखा हुआ है। हम जानते हैं कि स्टोन ट्रांसपेरेंट नहीं होता जबकि ग्लास ट्रांसपेरेंट होता है, तो ये तो फॉल्स हो गया। अगर ऐसा लिखा होता stone is opaque while glass is transparent, ऐसा लिखा होता तो सही हो जाता, तो फिर ट्रू लिखते हैं हम इसको, लेकिन अभी क्या लिखेंगे? False. A notebook has lustre while eraser does not. Notebook में चमक होती है लेकिन इरेजर में चमक नहीं होती, ये तो बिल्कुल असत्य है, ठीक है ना। फिर अगला क्या है? Chalk dissolve in water. बच्चों चॉक को वाटर में डिजॉल्व करके देख लो, आप देखेंगे आपको शुरू शुरू में लगेगा कि चाक पानी में घुल जाती है, लेकिन थोड़ी देर के बाद आप देखेंगे कि वो घुली हुई चाक जो आपको घुली हुई लग रही थी वो एक्चुअली घुलती ही नहीं है, वो थोड़ी देर के बाद settle down on the bottom हो जाएगी, ठीक है ना, वो बॉटम में बैठ जाएगी, पानी पानी ऊपर बिल्कुल साफ स्वच्छ फिर से हो जाएगा। तो इसका मतलब चाक पानी में नहीं घुलती है, ठीक है। A piece of wood float on the water, ये बात सही है, जो लकड़ी का टुकड़ा होता है वो पानी में तैरता है, ठीक है ना। तो आपको इतनी सारी बातों का ध्यान रखना है। अभी आगे और क्वेश्चन दिए हुए हैं इसी में, ट्रू फॉल्स में sugar does not dissolve in water, ये भी सत-, सत्य नहीं है क्योंकि शुगर तो पानी में घुल जाती है, ठीक है ना, तो ये फॉल्स हो गया। ऑयल मिक्स विद वाटर, ये भी असत्य है क्योंकि ऑयल वाटर में मिक्स नहीं होता। बच्चों ये जितने भी पॉइंट आपके ट्रू फॉल्स में दिए हुए हैं, इसका मतलब है क्वेश्चन का कि आप इन्हें करके देखिए। जैसे sand settle down in water, आप थोड़ा मिट्टी लीजिए और पानी में उसको घोल दीजिए, थोड़ी देर छोड़ दीजिए, आप देखेंगे मिट्टी सब नीचे बैठ जाएगी, तो अब sand settle down in the water. तो जो सेवेंथ वाला है ये तो क्या हो गया, सत्य हो गया, तो यहाँ ट्रू लिखेंगे। फिर एट्थ में विनेगर डिजॉल्व इन वाटर, घर में विनेगर रखी होगी, सिरका जिसको बोलते हैं, पानी में घोल के देखना घुल जाता है, लिख देंगे yes true, vinegar dissolve in water, it's true, ठीक है। <clears throat> Given below are the names of some object and material, ठीक है। Water, basketball, orange, sugar, globe, apple and earthen pitcher, group them as. अब इनको आपको क्या करना है, ग्रुप करना है इनका, किस आधार पर। नंबर ए कह रहे हैं round shape and other shape, एक ग्रुप बनेगा राउंड शेप और एक बनेगा अदर शेप। तो राउंड शेप में कौन आएगा, बास्केटबॉल आ जाएगी, ऑरेंज भी आ जाएगा राउंड शेप में, ठीक है, शुगर नहीं आएगा, ग्लोब आ जाएगा राउंड शेप में, एप्पल नहीं आएगा क्योंकि एप्पल एक्चुअली बिल्कुल राउंड शेप नहीं होता। एंड अर्थन पिचर, इसको हम ले सकते हैं, लेकिन इसका जो नेक के ऊपर का हिस्सा है वो कैसा है, वो थोड़ा अलग हो जाता है, ठीक है। तो आप अर्थन पिचर को ले सकते हैं किसमें, राउंड शेप में। तो अदर शेप में क्या आ जाएगा, वाटर है, शुगर है, एप्पल है, ये आपका किसमें आ जाएगा, अदर शेप में। ऐसे ही ईटेबल एंड नॉन ईटेबल, खाने योग्य और ना खाने योग्य। तो पानी खाया जाता है नहीं, तो नॉन ईटेबल हो गया। बास्केटबॉल खाएँगे क्या, नहीं खाएँगे, तो नॉन ईटेबल हो गया। ऑरेंज खा सकते हैं तो ईटेबल। चीनी शुगर जो है वो खाते हैं, ईटेबल। ग्लोब नहीं खाते हैं, नॉन ईटेबल। एप्पल खाते हैं, ईटेबल। अर्थेन पिचर, मिट्टी का घड़ा खाते हैं क्या, नहीं खाते, तो नॉन ईटेबल में आ गया। List all the items to you that float on water. Check and see if they will float on and kerosene oil और केरोसिन। अब आप घर में क्या करिए, थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट करना पड़ेगा मम्मी पापा की देख रेख में, ठीक है। आप चार पाँच छोटी छोटी चीज़ों को लीजिए, ऐसी चीज़ें जो पानी में तैरती हैं, और उन्हीं चीज़ों को आप फिर सरसों के तेल में या केरोसिन के तेल में आप उनको डाल के देखिए और देखिए क्या वो चीज़ें पानी में जो तैर रही थी वो इनमें भी तैरती हैं। जो तैरती हैं तो फिर आप उनके बारे में लिखिए, ठीक है ना। ये आपका स्वैच्छिक क्वेश्चन है, आप कौन सी चीज़ लेते हैं घर में, क्या अवेलेबल है आपके, ठीक है ना, उस हिसाब से करना है। Question number seven, find the odd one cut from the following. Odd कौन सा है इसमें, जैसे चेयर लकड़ी की बनती है, बेड लकड़ी की बनती है, टेबल लकड़ी की बनती है, कपबोर्ड लकड़ी की बनती है, बेबी नहीं बनता, तो बेबी क्या हो गया, ऑड हो गया इसमें। रोज एक फ्लावर है, जैस्मिन भी फ्लावर है, बोट नहीं है फ्लावर, मैरीगोल्ड और लोटस ये भी फ्लावर है, तो बोट इसमें क्या हो गया, ये आपका ऑड हो गया है। एल्यूमिनियम एक मेटल है, आयरन मेटल है, कॉपर मेटल है, सिल्वर मेटल है, सैंड मेटल नहीं है, तो सैंड ऑड हो गया। <clears throat> Sugar खाने की चीज है, मीठी होती है, साल्ट खाने की चीज है, नमकीन है, सैंड खाने की चीज नहीं है, ठीक है ना। कॉपर सल्फेट हालाँकि ये भी खाने की चीज नहीं है। अब यहाँ पर इसको कैसे ऑड बनाएँगे? इसको ऐसे ऑड बनाएँगे कि हमारे घर में शुगर होती है, साल्ट होती है और सैंड भी रहती है, ठीक है ना? लेकिन कॉपर सल्फेट हमारे घर में नहीं रहता, तो इसमें कॉपर सल्फेट को हटा दीजिए आप, ऑड मान लीजिए। समझ गए ना? ठीक है बच्चों, अब आपको क्या करना है, ये सजेस्टेड एक्टिविटी से आपको पढ़ करके और अपने हिसाब से अपने पेरेंट्स की केयर में एक्टिविटी करनी है और उसके बारे में कॉपी में लिखना है। ठीक है बच्चों, तो आप इसको कर लीजिएगा। Okay okay, thank you.